क्लियर दिख रहा है सामने, हायर हाइज हायर लो, बहुत बढ़िया। लेकिन एक चीज़ देखो जो चार्ट पे नहीं दिख रही है, सेम कंपनी है वो, ज़रा इसके क्वार्टरली रिजल्ट्स पे ध्यान देना, क्वार्टरली रिजल्ट्स देखना। दिसंबर 21 से इक्यासी करोड़, छाछठ करोड़, चौंसठ करोड़, छियालीस करोड़, कॉन्टिन्यूसली टॉप लाइन गिर रही है। दिखा? इसको छोड़ दो आप। मार्जिन्स देखो, चौबीस, तेरह, तेईस, अट्ठारह। एक टाइम जो मार्जिन अप्रॉक्सीमेटली करीब 22-25% के आसपास स्टैटिक हुआ करता था, वो मार्जिन सब धीरे धीरे नीचे की तरफ जा रहा है। और इन सब के अलावा ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, 10 करोड़, 6 करोड़, 9 करोड़, 4 करोड़, भाई साहब बॉटम लाइन धीरे धीरे कम हो रही है। मैक्सिमम तक आई थी बॉटम लाइन 10 करोड़ के आसपास, उसके बाद धीरे धीरे कम हो रही है। तो टॉप लाइन्स घट रही है, बॉटम लाइन के अंदर धीरे धीरे गिरावट आ रही है। ये थोड़ा सा आ, मतलब क्या कहते हैं, कॉशस होने वाली चीज़ है, ठीक है ना। यहाँ पे घबराने वाली बात तो नहीं है, लेकिन कॉशस होने वाली बात है। इसमें एक चीज़ और भी है, इंटरेस्ट रेट मतलब जो है बढ़ रहा है, और इंटरेस्ट बढ़ने का मतलब है कि नीचे वहाँ पे ये लोग आ, लोन ले रहे हैं, और लोन भी कायदे से ले रहे हैं, क्योंकि जो इनका नेट प्रॉफिट आ रहा है उसका करीब छः परसेंट, मतलब छठा हिस्सा, यानी कि पंद्रह छक्का नब्बे, लगभग पंद्रह परसेंट के करीब इनके पास में आ, वो है डेट है। तो डेट बढ़ रहा है क्या? बोरोइंग्स, अरे ये देखो बोरोइंग देखो, 21 करोड़ से बढ़ के बोरोइंग अचानक से 200 करोड़ हो गई है। हो सकता है कि इन लोगों ने कुछ नया कैपेक्स किया हो, उसके लिए अगर लिया हो, लेकिन थोड़ा सा ब्रदर कॉशियस होने वाली बात है इस जगह पे। बाकी अगर बाई करना चाहते हो तो रिस्क के साथ में बाई करने वाला है, ठीक है। वैसा नहीं है कि बिल्कुल अंधा बाई कर लेंगे ना।